Good morning all of you और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दिन भर की रोटी डेली डिवोशन में, परमेश्वर की प्रेजेंस में, प्रभु यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। और हम लगातार परमेश्वर के नियमों को, परमेश्वर के सिद्धांतों को, परमेश्वर के वचन में से हम लोग सीख रहे हैं मेरे प्रियो। और आज 26 January 2022 के लिए परमेश्वर का जो वचन मेरे और आपके लिए है वो हमको मिलता है मत्ती रचित सुसमाचार उसके 17 अध्याय के अंदर। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 17 अध्याय और उसके 20 पद को हम देखेंगे कि वहां पर क्या लिखा है। मत्ती रचित सुसमाचार 17 अध्याय उसका 20 पद जहां लिखा है, उसने उनसे कहा, अपने विश्वास की घटी के कारण, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं, यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो तो इस पहाड़ से कह सकोगे, यहां से सरक कर वहां चला जा, तो वह चला जाएगा और कोई बात तुम्हारे लिए असंभव ना होगी। हालेलुया। परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर के इस सुंदर वचन के लिए मेरे प्रियो। जब हम पढ़ते हैं राई के दाने के बराबर, राई के दाने के जैसा, यानी राई के दाने की जैसी टेंडेंसी होती है वैसे हमारे विश्वास की टेंडेंसी होनी चाहिए। प्रभु यीशु मसीह इस बात को समझाना चाहते हैं कि राई के दाने की प्रवृत्ति जैसी होती है वैसी प्रवृत्ति अगर हमारे विश्वास की है तो कुछ भी असंभव हमारे लिए ना होगा। अब समझने वाली बात यह है कि राई के दाने की प्रवृत्ति यानी राई के दाने की टेंडेंसी यानी राई के दाने की खूबी यानी राई के दाने की खास बात क्या होती है। राई के दाने की खास बात यह होती है कि राई का दाना बहुत छोटा होता है, लेकिन जब वो बोया जाता है और जब वो बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है और बढ़ता रहता है और लगातार बढ़ता है और हर महीने, हर दिन, हर हफ्ते, हर घंटे, हर सेकंड वो बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है और एक समय आता है कि वो एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है। हालेलुया। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। ऐसा ही विश्वास हमारा होना चाहिए। विश्वास जो बाइबल में बताया गया है ना, मैं आपको बताना चाहता हूं, विश्वास जो है मेरे प्रियो, विश्वास का मतलब है बढ़ता हुआ विश्वास। प्रेरितों ने जब हम पढ़ते हैं लूका रचित सुसमाचार 17 अध्याय और इसी के 5 पद के अ, अंदर, लूका रचित सुसमाचार 17 अध्याय और उसके 5 पद के अंदर जब आप देखेंगे तो वहाँ पर प्रेरित जो है प्रभु यीशु मसीह के पास आते और कहते हैं कि प्रभु तो हमारे विश्वास को बढ़ा। हालेलुया। हमारा विश्वास जो है वो बढ़ने वाला विश्वास होना चाहिए। जब हम आत्मा में नया जन्म लेते हैं, विश्वास का बीज हमारे हृदय में बोया जाता है, उसके बाद उस बीज को क्या करना है, उस बीज को जो है हमको फलवंत करना है, उसको बढ़ाना है। हालेलुया। हमें बढ़ना है। एक विश्वासी का मतलब बढ़ने वाला विश्वासी होता है, विश्वास का मतलब बढ़ने वाला विश्वास होता है मेरे प्रियो। हालेलुया। तो इस मस्टर्ड सीड से, इस राई के दाने से मुझे और आपको सीखने की जरूरत है कि हमारा विश्वास बढ़ने वाला विश्वास होना चाहिए। और विश्वास बढ़ेगा कैसे? जब वो विश्वास हमारा जब वो विश्वास हमारा परमेश्वर के वचन के अनुसार होगा, हम उन बातों का जो परमेश्वर के वचन में लिखा है उन बातों का निश्चय कर लेंगे, क्योंकि विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय है और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है। परमेश्वर के वचन के अनुसार जब हम अपने विश्वास का निश्चय कर लेंगे, पक्का यकीन कर लेंगे पूरी तरह से परमेश्वर के वायदों के ऊपर, उसके वचन के ऊपर, हालेलुया, उसका अंगीकार करेंगे अपने मुंह से, अपने कार्य में अपने वचन को दिखाएंगे, अपने विश्वास की गवाही को जब हम देंगे, हालेलुया, दूसरों के विश्वास में उन्नति का कारण जब हम बनेंगे, तब हम देखेंगे मेरे प्रियो कि हमारा विश्वास बढ़ेगा। हालेलुया। और जब हमारा विश्वास बढ़ेगा और बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, हालेलुया, तो एक समय आएगा जब हम फल को देख पाएंगे। एक समय आएगा जब हम परमेश्वर से अपनी प्रार्थनाओं के उत्तर को प्राप्त कर पाएंगे। हालेलुया। परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर के इस सुंदर वचन के लिए। तो आज के इस डेली डिवोशन में यही प्रश्न मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि राई के दाने से हम क्या सीखते हैं। हालेलुया। ये कमेंट कर कर यूट्यूब पर इस वीडियो के नीचे आपको आपके आंसर को देना है कि राई के दाने से हम हमारे आत्मिक जीवन के लिए विश्वास के बारे में क्या सीखते हैं। जरूर कमेंट कर कर अपने आंसर को दें। परमेश्वर आप सबको बहुतायत के साथ बढ़ाए बढ़ाए और आप प्रभु में बढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Hallelujah. God bless you.